नमस्कार दोस्तों, मैं ललित सोनी Drishti IAS की news on map India series में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ लोकेशंस की जो पिछले हफ्ते चर्चा में रही हैं और खबरों में रही हैं, और ये लोकेशंस आपके फिल्म्स के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है, इसलिए हम लोग इनके बारे में कुछ सवाल देखने की कोशिश करेंगे ताकि ये जगहें आपको याद हो सके। ठीक है, हम लोग स्टार्ट करेंगे सबसे पहले आपके अभ्यास प्रश्न से जो आपको पिछले क्लास के अंदर दिया गया था। सवाल ये था कि Majuli Mask के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह असम राज्य के अंतर्गत आता है। और दूसरा स्टेटमेंट था कि मजुली के मुख्य शिल्प की उत्पत्ति श्रीमंत शंकर देव से मानी जाती है, जिन्होंने भक्ति के लिए कला को एक माध्यम के रूप में इस्तेमाल किया था। आपको सही विकल्प चुनना है। तो जब हम बात कर रहे हैं इन Majuli Mask के बारे में, तो ये Majuli Mask को अभी रिसेंटली इन Majuli Mask को अभी रिसेंटली जीआई टैग दिया गया है, जिसकी वजह से ये काफी चर्चा में रहे हैं। ठीक है, और इसी की वजह से हमने ये सवाल भी बनाया है। ये असम राज्य के अंतर्गत आता है, बिल्कुल सही बात है। इसको जो जीआई टैग है वो असम राज्य के अंतर्गत ही दिया गया है। और इसके बाद मजुली के जो मुख्य शिल्प की उत्पत्ति जो है वो श्रीमंत शंकर देव से ही मानी जाती है। ये आप ये कह सकते हैं नव वैष्णव जो सेक्ट था उसके आप ये कह सकते हैं संस्थापक है, और इन्होंने असम में इसकी स्थापना की थी। और उसके दौरान इन्होंने कुछ ये कह सकते हैं कि कला को भक्ति का एक माध्यम बताया था। ठीक है, और उसके लिए इन्होंने नाटकीय प्रस्तुतियां दी थी। उन नाटकीय प्रस्तुतियों को भावना कहा जाता है, और उन नाटकीय प्रस्तुतियों में ये मुख्य शिल्प यूज किए जाते हैं, और इसलिए इनको भी जीआई टैग भी दिया गया, और ये आज भी यूज किए जाते हैं कुछ कुछ वहां के इंसेक्ट के द्वारा। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे कि ये असम में इनको दिया गया है जीआई टैग, और ये कुछ आपके सामने एग्जाम्पल के तौर पे है कि यहाँ पे ये रावण का मुखौटा है, सुपर्णखा का मुखौटा है, गरुड़ है, हनुमान जी है, इसके अलावा वराह वगैरह के भी मुखौटे इनमें यूज किए जाते हैं। तो इन मुखौटों में आप देखेंगे लगभग देवताओं को, दानवों को, जानवरों को, पक्षियों को प्रस्तुत किया जाता है। ठीक है, अब एक बार हम देख लेते हैं, जैसा कि मजूली मैंने बताया कि ये मजूली जो है असम में है और उनको ये जीआई टैग दिया गया है। इसके अलावा आपने ये नाम जरूर सुना होगा, मजूली द्वीप, ये भी काफी फेमस है, आपके UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो मैं चाहूंगा कि आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि ये मजूली द्वीप कहाँ स्थित है और ये क्यों फेमस है। ठीक है, अब हम देखते हैं वापस यहाँ पे Majuli Mask के बारे में कुछ चीजें लिखी गई है। हस्तनिर्मित मुखौटे हैं, इन्हें पारंपरिक रूप से नव वैष्णव परंपरा के तहत भावना या भक्ति संदेशों के साथ नाटकीय प्रदर्शन में इस्तेमाल किया जाता है, जहां पे पात्रों का चित्रण किया जाता है इनके जरिए। और पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी के सुधारक श्रीमंत शंकर देव द्वारा प्रस्तुत किया गया था। मुखौटे में देवी देवताओं, राक्षसों, जानवरों, पक्षियों को चित्रित किया जाता है, जिसके उदाहरण है रावण, गरुड़, नरसिम्हा, हनुमान, वराह, सुपर्णखा एटसेट्रा। ठीक है, इसके अलावा जब हम बात कर रहे हैं इस नव वैष्णव सेक्ट की जिन्होंने जिसको शंकर देव ने स्थापित किया था, तो वहां पे उन्होंने कुछ ऐसे सत्र स्थापित किए थे।
ये छत्र जो होते थे ये ऐसी जगह होती थी जहां पे ये जो वहां के ये सुधारक वगैरह जो है वहां रहते थे, ठीक है। और इन छत्रों पे पूजा वगैरह की जाती थी। तो यहाँ पे कुछ ऐसी एक्टिविटीज होती थी जैसे ये भावना, भावना मतलब यहाँ पे नाटकीय प्रस्तुतियां दी जाती थी और इसके अंदर इन मजुली मुखों का प्रयोग किया जाता था, मुखौटों का प्रयोग किया जाता था। इसके अलावा इन्होंने जो एक नृत्य भी बताया था जिसका नाम था सत्रिया। ये सत्रिया नृत्य भी यहाँ पे किया जाता है, इसी सेक्ट के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा एक और चीज है बोर गीत। जब ये नृत्य करते हैं तो उस दौरान कुछ संगीत भी यूज किया जाता है और उनमें से एक है बोर गीत। ये एक आप ये सकते हैं सॉन्ग या गाने थे जो गाए जाते थे, ठीक है। और जैसे भक्ति मूवमेंट में भजन और कीर्तन हुआ करते थे, वैसे यहाँ पे ये सत्रिया डांस हुआ करता था, भावना नाटक हुआ करते थे और बोर गीत जो है संगीत हुआ करता था या फिर गाने हुआ करते थे, गीत हुआ करते थे, ठीक है। तो ये कुछ नाम है जो आप याद रख सकते हैं, UPSC पूछा करता है ऐसी चीजें। अब आ जाते हैं हम लोग वापस सवाल पे। मैंने बताया कि ये स्टेटमेंट भी सही है, ये स्टेटमेंट भी सही है, आपका उत्तर हो जाएगा सी, दोनों, ठीक है। अब चलते हैं पहले सवाल पे आज के एपिसोड के। चर्चा में रही नेत्रवती रिवर फ्रंट परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन है कर्नाटक, महाराष्ट्र, उत्तराखंड और असम। यहाँ पे बात हो रही है नेत्रवती रिवर फ्रंट परियोजना की। जब हम बात करें रिवर फ्रंट परियोजना तो जैसे कि रिवर के आसपास के जो इलाके होते हैं, जैसे मान लीजिए कि ये आपकी यमुना रिवर है, ठीक है। यमुना रिवर आपको पता है दिल्ली, यूपी इस एरिया में बहती है। तो यहाँ पे जो ये आसपास के जो इलाके हैं, ये जो कोस्टल एरिया है इस नदी के, इन एरियाज को डेवलप किया जाता है, इनको विकसित किया जाता है, ठीक है। आप इसे कहते हैं रिवर फ्रंट परियोजना या फिर रिवर फ्रंट को विकसित करने के लिए परियोजना। यहाँ पे क्या कर सकते हैं आप, यहाँ पे आप टूरिज्म वगैरह को बढ़ाने के लिए यहाँ पे पार्क वगैरह बना सकते हैं, ठीक है। आपको चलने के लिए लेन बना सकते हैं, साइकिलिंग के लिए लेन बना सकते हैं। इसके अलावा और भी छोटी मोटी चीजें जो वहां पे आ, उसको सुंदर बनाने के लिए की जा सकती है वो की जा रही है। ऐसा ही एक प्रोजेक्ट है नेत्रवती रिवर फ्रंट, ठीक है। और ये प्रोजेक्ट जो है कर्नाटक में है। और अभी ये रिसेंटली न्यूज में इसलिए है क्योंकि सरकार का कहना है कि कुछ कोस्टल रेगुलेशन जोन होते हैं जो तटीय क्षेत्रों को रेगुलेट करने के लिए कुछ रूल्स होते हैं, इसके अलावा कुछ इन्वायरमेंट के, पर्यावरण के नियम होते हैं, उनका पालन नहीं किया गया है, जिसकी वजह से ये न्यूज में था। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये नेत्रावती रिवर है जिसको रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट यहाँ पे है और इसे ठीक करने के लिए आ, ये प्रोजेक्ट लाया गया है। और यहाँ पे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने कहा है कि सीआरजेड नॉर्म्स और इन्वायरमेंट नॉर्म को यहाँ पे फॉलो नहीं किया गया है, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए ये कर्नाटका में यहाँ पे ये नेत्रावती रिवर फ्रंट है आपका। इसके अलावा और भी कई ऐसे रिवर फ्रंट है जो डेवलप किए जा रहे हैं, जैसे यमुना रिवर फ्रंट है, इसके अलावा झेलम रिवर फ्रंट और तावी रिवर फ्रंट है। तो आपको इस मैप के जरिए आपको ये भी आइडिया हो जाएगा कौन सी नदी किधर है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे कि उड़ीसा में मूसा उड़ीसा में आप देखेंगे कि मूसा रिवर फ्रंट है, ठीक है, और यहाँ पे हैदराबाद के पास तेलंगाना में मूसी रिवर फ्रंट है। तो ये दोनों अलग अलग है, यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा। मूसी रिवर काफी टाइम से चर्चा में भी है, क्योंकि आपको हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा कि मूसी के किनारे जो है हैदराबाद बसाया गया था, और अभी हालत यह है कि ये बहुत ही प्रदूषित हो रखी है नदी, और ये नदी जैसे दिखती नहीं है, अब ये नाले जैसे दिखने लगी है, इसलिए जो है ये न्यूज में रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप नेत्रावती के बारे में ये कर्नाटक आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मानस नदी दक्षिणी भूटान और भारत के बीच हिमालय की तलहटी में सीमा पर है। हिमालय की चुंबी वैली तिब्बती पठार से दक्षिण की ओर सिक्किम और भूटान के बीच में स्थित है। चुंबी घाटी नाथुला के पहाड़ी पहाड़ी दर्रों के माध्यम से दक्षिण पश्चिम में सिक्किम से जुड़ी हुई है। आपको इनमें से सही कथन को चूज करना है। पहले आकर के देख लेते हैं हम लोग कि इस एरिया के बारे में जो ये बात हो रही है, तो ये आपका ब्रह्मपुत्र का बेसिन है, और यहाँ पे आप देखेंगे कि ये आपकी मानस रिवर है जो कि भूटान से, से इसकी उत्पत्ति होते हुए ये नीचे आती है। तो आप कह सकते हैं कि दक्षिणी भूटान से ये भारत के अंदर प्रवेश करती है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखें, मानस नदी दक्षिणी भूटान और भारत के बीच हिमालय की तलहटी पे सीमा पर है, तो ये स्टेटमेंट आपका सही हो गया। हिमालय में चुंबी घाटी तिब्बती पठार से दक्षिण की ओर सिक्किम और भूटान के बीच में स्थित है। आप यहाँ पे देखेंगे कि ये सिक्किम है आपका, ये भूटान है और ये तिब्बत वाला एरिया है। तो तिब्बत के दक्षिण की ओर ये सिक्किम और भूटान के बीच में स्थित है, ये आपकी चुंबी वैली, ठीक है। ये चुंबी वैली हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है because इस चुंबी वैली के जस्ट पास में यहाँ पे आप देखेंगे कि एक सिलीगुड़ी कॉरिडोर है। ये सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो है ये भारत के बाकी राज्यों को भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों से कनेक्ट करता है, ठीक है। अगर ये एरिया किसी तरीके से हम भारत इसका एक्सेस खो देता है या फिर हम इसको आ, खो देते हैं तो फिर हम अपने उत्तर पूर्वी राज्यों से अपना कनेक्टिविटी लूज कर देंगे, ठीक है। और चाइना की स्थिति जो ये जो तिब्बत वाला एरिया है वो बेसिकली अभी चाइना के अंडर में है, तो यहाँ पे चांस है कि चाइना यहाँ पे आंख लगाए बैठा हुआ है, इसलिए हमारे लिए ये एरिया काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये चुंबी वैली भूटान के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है, सिलीगुड़ी कॉरिडोर हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है। आपने डोकलाम सुना होगा 2017 में इसी एरिया में, इसी एरिया के पास में डोकलाम इशू हुआ था। वो डोकलाम इशू इसीलिए हुआ था कि चाइना कोशिश करता रहता है कि वो किसी तरीके से इस एरिया में अपनी डोमिनेंस बढ़ा दे, ठीक है। इसके अलावा जो ये स्टेटमेंट भी सही हो गया। फिर चुंबी घाटी नाथुला की पहाड़ी दर्रों के माध्यम से दक्षिण पश्चिम में सिक्किम से जुड़ी हुई है। यहाँ पे आप देखिए ये आपकी चुंबी घाटी है, दक्षिण पश्चिम में ये नाथुला दर्रा है यहाँ पे, जिससे ये सिक्किम से जुड़ी हुई है। तो आप कह सकते हैं ये स्टेटमेंट भी सही हो गया। तो यहाँ पे देखेंगे कि ये पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है, तो आपके उपरोक्त सभी जो है आपका यहाँ उत्तर होगा।
ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। Amrabad Tiger Reserve के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह तेलंगाना राज्य में स्थित है। श्रीशैलम बांध और नागार्जुना सागर बांध जैसे प्रमुख जलाशयों को कृष्णा नदी और टाइगर रिजर्व से निकलने वाली कई बारहमासी धाराओं से पानी मिलता है। ठीक है, यहाँ पे ये कहा जा रहा है श्रीशैलम बांध और नागार्जुना सागर जो बांध है इनको पानी मिलता है जो इस टाइगर रिजर्व में बहुत सारे जलाशय हैं या फिर छोटी छोटी नदियां हैं उनसे, और दूसरा कृष्णा नदी से। ठीक है, तो आप यहाँ पे सही विकल्प चुनना है आपको। यहाँ देखिए ये जो हम बात कर रहे हैं अमराबाद की, ये तेलंगाना में है। यहाँ पे तेलंगाना के मैप में आप नीचे देखेंगे कि दक्षिण में यहाँ पे ये Amrabad Tiger Reserve है। और ये भी खबरों में इसलिए है क्योंकि यहाँ पे फॉरेस्ट फायर, जंगल में जो आग लग जाती है तो वो हुए थे, जिसकी वजह से ये खबरों में रहा है। और ये जनरली क्या है कि हमारे अप्रैल से मई के महीनों में ज़्यादा ऐसी आग लगने की संभावना रहती है, लेकिन इस बार हम देखे हैं कि ये मार्च के महीने में ये आग लग गई थी, तो उसकी वजह से हम ये अनुमान लगा रहे हैं कि कहीं क्लाइमेट चेंज की वजह से जो काफ़ी तेज़ी से हो रहा है उसकी वजह से ये घटनाएं ऐसे हो रही है। ठीक है, तो इसलिए ये न्यूज़ में था। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हैदराबाद है, हैदराबाद के दक्षिण में यहाँ पे ये Amrabad Tiger Reserve है। जब हम बात करें थे कुछ जलाशयों की, यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे छोटी छोटी वाटर बॉडीज है बहुत सारी, और ये सब कृष्णा नदी में मिलती है और उसका पानी आखिर में जाकर के श्रीशैलम और नागार्जुना सागर डैम में यूज किया जाता है। ठीक है, तो आपके ये दोनों स्टेटमेंट हो जाते हैं सही, आपका उत्तर हो जाएगा सी। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। पोबितोरा वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। यह विश्व में एक सींग वाले गैंडों की जनसंख्या सबसे अधिक है। तीसरा है, समान परिदृश्य और वनस्पति के कारण इसे अक्सर मिनी काजीरंगा कहा जाता है। आपको यहाँ में से सही जो वाक्य है उनका चुनाव करना है। तो जब हम पोबितोरा वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करते हैं तो अभी ये खबरों में इसलिए है कि जो असम की सरकार है, असम की सरकार का कहना है कि अब वो इसे जो ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या वन्य जीव अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया है वो इससे वापस ले रही है। ठीक है, क्यों ले रही है ऐसा कि उन्होंने कहा कि जब इसको वन्य जीव अभ्यारण्य बनाया गया था उस टाइम से सरकार से कुछ परमिशंस नहीं ली गई थी, जिसकी वजह से ये जो है ठीक नहीं है और अब इसे वापस हम लोग ये दर्जा इसे छीन रहे हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट इसके बचाव में आता है, सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर एक रोक लगा देता है अभी। ठीक है, दूसरा यहाँ पे जो आसपास जो लोग रह रहे हैं वो लोग उनको यहाँ से निकाल दिया गया था जब इसे वन्य जीव अभ्यारण्य बनाया गया था, तो वो भी एक कंसर्न था। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये क्लियर हो गया कि असम गवर्नमेंट ने ये आ, फैसला लिया था तो ये अरुणाचल प्रदेश में तो नहीं होगा, तो ये आपका स्टेटमेंट गलत हो जाता है। फिर ये विश्व में एक सींग वाले गैंडों की जनसंख्या सबसे अधिक है, यहाँ पे हम लोग बेसिकली डेंसिटी की बात कर रहे हैं, तो ये स्टेटमेंट भी आपका सही है। ठीक है, समान परिदृश्य और वनस्पति के कारण इसे मिनी काजीरंगा कहा जाता है, क्योंकि आपको पता है काजीरंगा जो है वो गैंडों के लिए काफी फेमस है। ठीक है, और सिंस यहाँ का जो परिदृश्य सेम है और यहाँ की वनस्पति वगैरह उसकी जैसी है, इसकी वजह से यहाँ गैंडों की आबादी बढ़ गई थी और इसलिए इसको मिनी काजीरंगा भी कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे आप देखिए कि ये Pobitora Wildlife Sanctuary है जो कि असम में स्थित है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि इन एक सींग वाले गैंडों की काफी तादाद रहती है, ठीक है। और इसके पास में ही यहाँ पे आप ऊपर देखेंगे काजीरंगा है, इसे जिसे पोबितोरा को का, मिनी काजीरंगा कहा जाता है, ठीक है। काजीरंगा आप यहाँ देख रहे हैं, ये जो नदी बह रही है ये बेसिकली ब्रह्मपुत्र और ब्रह्मपुत्र के दक्षिण में ये काजीरंगा अभ्यारण्य है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं, ये आपका गलत है क्योंकि ये असम में स्थित है, ठीक है, और बाकी के दोनों स्टेटमेंट सही है, इसलिए केवल दो आपका उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, Great Indian Bustard के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Great Indian Bustard का सबसे बड़ा संकेंद्रण 120 पक्षी गुजरात राज्य में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज बात की जा रही है कि गुजरात राज्य के बारे में। दूसरा है, इसे 2011 में International Union for Conservation of Nature, जिसे हम लोग जनरली IUCN कहते हैं, द्वारा गंभीर रूप से लुप्त प्राय यानी कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड के रूप में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। अगला स्टेटमेंट है आपका, इन पक्षियों के लिए सबसे बड़ा खतरा ओवरहेड बिजली लाइनें हैं, जिससे अक्सर वो टकराते हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है। तो आपको इनमें से सही कथन चुनने हैं। अब आइए एक बार देख लेते हैं, ये न्यूज में इसीलिए है, इसी तीसरे स्टेटमेंट को लेकर के ये न्यूज में है कि जो सांभर झील है राजस्थान में, ठीक है, उसके आसपास बहुत सारे ऐसे ओवरहेड बिजली के तार है और जहां पर ये टकरा करके इनकी मृत्यु हो रही है, उसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने एक पैनल बनाया है। उन्होंने कहा कि इस समस्या को कैसे समाधान करना है वो आपको देखना है, ठीक है। इसकी वजह से ये न्यूज में था, तो ये स्टेटमेंट आपका सही हो जाता है, ठीक है। अब बात हो रही है कि इनका सबसे बड़ा संकेंद्रण कहाँ है, तो वो गुजरात में नहीं है, इनका सबसे बड़ा संकेंद्रण आप कह सकते हैं राजस्थान में है। राजस्थान में डेजर्ट नेशनल पार्क, जैसलमेर और बाड़मेर ऐसी जगह है जहां पे ये बहुत ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये पहला स्टेटमेंट आपका गलत हो गया। 2011 में इसे क्रिटिकली इंडेंजर्ड के तौर पर वर्गीकृत किया गया था IUCN के द्वारा, तो ये आपका सही है। तो दूसरा और तीसरा सही है, तो केवल दो आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब आके एक बार हम लोग मैप पे इसको देख लेते हैं। ये आपकी न्यूज थी जिसकी वजह से हमने ये सवाल लिया, जो कि मैंने डिस्कस कर ली है कि यहाँ पे ओवरहेड जो तारें होती है जिसकी वजह से इनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखेंगे ये इसके हैबिटेट है, यहाँ यहाँ पे ये पाए जाते हैं। तो ये राजस्थान में, गुजरात में, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में, कर्नाटक में और आंध्र प्रदेश में ये यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ सबसे ज्यादा इनका संकेंद्रीकरण जो है वो राजस्थान में है, ठीक है। और इसके अलावा एक और चीज, जब हम बात कर रहे हैं Great Indian Bustard की, इसका वजन काफी ज्यादा होता है, ये बहुत बड़ी बर्ड है, उसके बावजूद भी ये उड़ सकती है, ठीक है, इसलिए ये काफी फेमस है और इनका संकेंद्रीकरण जो है वो राजस्थान में सबसे ज्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये गुजरात तो नहीं होगा, राजस्थान है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। इसके अलावा दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट सही है, तो आपका उत्तर हो जाएगा केवल दो। अगला सवाल है, Kokrajhar-Gelephu Rail Link हाल में खबरों में था, निम्नलिखित में से किसको जोड़ता है, ठीक है। तो आपने अगर थोड़ा सा भी current अफेयर्स को फॉलो किया होगा, अभी आपको पता होगा कि अभी रिसेंटली हमारे जो प्रधानमंत्री है उनकी विजिट हुई थी भूटान।
ठीक है, हालाँकि इलेक्शन का टाइम चल रहा है, उसके अलावा उसके बावजूद भी जो है प्रधानमंत्री भूटान गए इस विजिट के लिए, तो आप समझ सकते हैं कि भूटान की कितनी इंपॉर्टेंस है भारत के लिए, ठीक है। और भूटान और भारत काफ़ी अच्छे दोस्त भी रहे हैं, इनके बीच में जो है मैत्री संबंध भी काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। तो उसी विजिट के दौरान Kokrajhar-Gelephu Rail Link के बारे में भी बात की गई है, ठीक है। तो ये किसे कनेक्ट करता है? ये भारत और भूटान को कनेक्ट करता है, इसलिए आपका उत्तर हो जाएगा डी। इसको एक बार मैप पे आप देख लीजिए, यहाँ पे ये कोकराझार है जो कि असम में है, ठीक है, और ये जो गेलेफू है जो ये आपके भूटान में है, ठीक है। तो ये असम और भूटान को जोड़ता है या भारत और भूटान को जोड़ता है, ठीक है। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, भारत और भूटान। अगला सवाल है, Medaram Jathara किस राज्य में मनाया जाता है? यह दुनिया का सबसे बड़ा आदिवासी धार्मिक समागम है जो मुख्य रूप से कोया जनजाति द्वारा मनाया जाता है। आपके ऑप्शन है तेलंगाना, कर्नाटक, गुजरात और केरल। यहाँ पे बात की जा रही है दो तीन चीजें जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। एक तो Medaram Jathara, ठीक है, दूसरा ये कोया जनजाति के लोगों के द्वारा मनाई जाती है, ठीक है। हुआ ये था, ये क्यों मनाई जाती है कि बारहवीं शताब्दी के आसपास, बारहवीं शताब्दी के आसपास आपको पता है काकतीय रूलर्स थे। जो ये काकतीय रूलर्स थे इनके खिलाफ एक मां और बेटी एक विद्रोह कर लेती हैं, ठीक है। मां का नाम था समक्का और दूसरा था सरलम्मा। इन दोनों ने मिलकर के यहां पे विद्रोह किया था काकतीय रूलर्स के खिलाफ, क्योंकि उनको लगा था कि ये रूलर्स हम पे अन्याय कर रहे हैं, और उन्हीं को सेलिब्रेट करने के लिए ये Medaram Jathara निकाली जाती है और ये हर दो साल में एक बार निकाली जाती है और कोया जनजाति के लोगों के द्वारा निकाली जाती है। कहाँ निकाली जाती है? तेलंगाना में, ठीक है। यहाँ पे आप एक बार देख लीजिए, ये तेलंगाना में कोया जनजाति पाई जाती है और ये लोग इस यात्रा को सेलिब्रेट करते हैं क्योंकि बारहवीं शताब्दी में एक माँ बेटी ने एक विद्रोह कर लिया था, उसी को जो है ये कह सकते हैं सम्मान प्रदान करने के लिए ये किया जाता है। यहाँ पे आपके सामने एक पिक्चर है जहाँ पे Medaram Jathara का दिखाया गया है। आप ये कह सकते हैं कि कुंभ के बाद, कुंभ के बाद सबसे ज्यादा लोग यहाँ इकट्ठा होते हैं, ठीक है। और जब हम बात करें आदिवासी लोगों के इकट्ठा होने की या फिर धार्मिक रूप से आदिवासियों के इकट्ठा होने की बात कर रहे हैं, धार्मिक समागम की बात कर रहे हैं, तो ये सबसे बड़ा आदिवासी धार्मिक समागम है Medaram Jathara, ठीक है, जो तेलंगाना में होता है और किसके द्वारा होता है? कोया जनजाति के द्वारा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तेलंगाना आपका उत्तर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आपके लिए अंतिम में एक अभ्यास प्रश्न है जो है राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान राज्यों तक फैला है। दूसरा है चंबल नदी के किनारे स्थित अभ्यारण्य दो लुप्त प्राय मगरमच्छ प्रजातियों घड़ियाल और मगर मगरमच्छ के लिए बहुत कम महत्वपूर्ण आवासों में से एक है। उसके अलावा है चंबल नदी लुप्त प्राय गंगा नदी में डॉल्फिन की भी मेजबानी करती है, या फिर आप यहाँ कह सकते हैं कि चंबल नदी में जो है क्रिटिकली इंजर्ड जो इंडेंजर्ड डॉल्फिन है वो भी पाई जाती है। इसमें से आपको देखना है कि कौन से स्टेटमेंट सही नहीं है, यानी कि आपको गलत वाक्यों का चुनाव करना है। तो आप ये सवाल अटेम्प्ट करेंगे, इनका आंसर कमेंट बॉक्स में डालेंगे। इसी के साथ मैं आपसे आज्ञा लूंगा, फिर मैं मिलूंगा आपसे किसी और एपिसोड में। तब तक के लिए have a good day, thank you.
Dear viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।